हेलो एंड वेलकम दोस्तों, स्वागत करता हूँ आपका आपके इस चहेते यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है gardening info. तो दोस्तों आज हम करने लगे थे हमारे नन्हे Adenium की Repotting, तो सोचा कि आपके साथ भी इस बात को शेयर करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम Adenium की बहुत सी ज़रूरी ऐसी बातों पर चर्चा करते हैं। तो दोस्तों अगर चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक वीडियो के लिए भी कर दीजिए। तो अगर बात आती है Adenium को रिपोर्ट करने की, तो इसमें सबसे ज़रूरी बात होती है सॉइल मिक्सचर की, कि हम Adenium के लिए कैसा सॉइल मिक्स तैयार करें जिसमें हमारे Adenium के छोटे पौधे बहुत अच्छे से ग्रो कर सके और जल्दी से जल्दी उस पॉटिंग सॉइल में अपने कॉडेक्स को इंक्रीज़ कर सके। तो इस पर हम आगे बात करते हैं। Adenium के पौधे को लगाने में चाहे पौधा छोटा हो या बड़ा, पौधे को लगाते वक्त हम जिस भी पॉट में Adenium का पौधा लगा रहे हैं उस पॉट में हमें ड्रेनेज का काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना होता है, क्योंकि Adenium का प्लांट वैसे तो बाकी रफ एंड टफ पौधा होता है, सिर्फ बस अगर पानी का ध्यान रखा जाए तो, क्योंकि अगर ये एक बात छोड़कर Adenium की कोई ख़ास ऐसी हमें केयर नहीं करनी पड़ती। इसलिए हमने पॉट के अंदर एक से दो इंच कोयले की एक परत को लगा दिया है, क्योंकि पॉट में पानी देने के बाद पानी ज़्यादा देर तक रुके नहीं। अभी एक एक लेयर हम मिट्टी की भी लगा देंगे। तो अगर आप Adenium के लिए मिट्टी को तैयार कर रहे हैं तो उसमें आप राख को ज़रूर मिलाइए, क्योंकि लकड़ी की राख में कैल्शियम और पोटेशियम के साथ-साथ पौधों के बढ़वार के लिए बहुत से ऐसे तत्व पाए जाते हैं जिसमें ज़्यादातर फास्फोरस, मैग्नीशियम और सल्फर पाया जाता है। क्योंकि फास्फोरस मिट्टी में होने से Adenium के कॉडेक्स का साइज़ बहुत जल्दी इंक्रीज हो जाता है और पौधे मैच्योर से दिखने लगते हैं। और कैल्शियम की वजह से Adenium की जो पतली पतली सी डंडियाँ होती है वो बहुत जल्दी हार्डवुड जैसी तैयार होने लगती है। और इसमें मौजूद मैग्नीशियम की वजह से प्लांट अपनी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को आसान बना लेता है। प्रकाश संश्लेषण एक ऐसी क्रिया है जिसमें सूरज की रोशनी में पौधे अपना खाना बनाते हैं और साथ ही पौधे हरी भरी ग्रोथ भी करते हैं। और इसमें मौजूद पोटैश की सहायता से पौधे अपनी कलियों को बनाते हैं और उसे पूरे खिलने में भी मदद मिलती है। आपने अक्सर देखा होगा कि Adenium की जो फूल होते हैं वो पूरी तरह से खिल नहीं पाते। ये ज़्यादातर इसी न्यूट्रिएंट्स की कमी की वजह से होता है।
क्योंकि फ़िलहाल अभी ये पौधे छोटे हैं, इसलिए इन पौधों को अभी पोटैश की ज़रूरत नहीं है। इसलिए आपको पौधों की मिट्टी में अलग से पोटैश को डालने की कोई ज़रूरत नहीं। पर अगर यही बात अगर बड़े Adenium की Repotting की है तो आप उसमें दो से तीन ग्राम पोटैश को मिला सकते हैं। वैसे आप देख सकते हैं पौधे में अभी कुछ भी कलियाँ नहीं बन रही है। तो अगर बात करें Adenium के लिए सॉइल मिक्स को तैयार करने की, तो ऊपर आई बटन में आपको लिंक नज़र आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए। उस वीडियो में हमने बताया है कि Adenium के लिए हम कैसे सॉइल मिक्स तैयार कर सकते हैं। अभी हमारे Adenium के प्लांट्स तो पूरी तरह से लगकर तैयार है। अभी हमारे प्लांट्स को बारी है पानी देने की। तो आज हम Adenium को नए तरीके से पानी देते हैं। तो इसके लिए हम एक बाल्टी में पानी को लेंगे और उसमें हमने लगाए हुए Adenium को डिप कर देंगे। इसमें पौधा जितनी मर्जी हो सके पानी को सोख लेगा। ये एक अच्छा तरीका होता है Adenium के लिए पानी देने का। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, किसी नए टॉपिक के साथ। ऐसे gardening रिलेटेड इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूँगा, तो देखते रहिए gardening info.